अभी सोनाक्षी सिन्हा शादी कर ली है जहीर इकबाल से।
वो तो पागल है भाई, पटना के नाम पे कलंक है वो। अस्सलाम वालेकुम बोलिए। उसका बाप का नाम था शत्रुघ्न सिन्हा, जान रहे हैं, जो मतलब रामायण से जुड़ा हुआ था। आई जो है सैंतीस साल में शादी करके बोलता है अस्सलाम वालेकुम। उससे क्या हम लोग का जोड़ती है, हम लोग बिहारी हैं, खाटे बिहारी हैं। वो सब कोई कचरा हो गया पटना में, सगरों देखिए घूम घूम के सब गरिया रहा है, वो सबके ये सब कचरा कर दिया।
शादी है, शादी की है, गजाए, हनीमून मनाए, हो गया। और क्या मतलब करें, बच्चे करें, बड़े करें, और क्या करेंगे?
पर्सनल लाइफ है, पर्सनल लाइफ है उनका,
मतलब वो रिलीजन वाला एंगल।
ओके ओके, उनकी पर्सनल लाइफ है।
पर्सनल लाइफ है उनका, डिसीजन जो भी ले सकते हैं, वो फ्री है उस, उसके लिए।
नमस्कार, आप देख रहे हैं rn news और मैं हूं आपके साथ प्रिया यादव। बॉलीवुड अभिनेत्री सोनाक्षी सिन्हा तेईस जून को जहीर इकबाल के साथ शादी कर चुकी हैं और पूरे देश में इसका विरोध देखने को मिल रहा है। फिलहाल हम मौजूद हैं पटना के मरीन ड्राइव पे और ख़ुद सोनाक्षी सिन्हा भी बिहार की बेटी है। तो चलिए जानते हैं यहाँ से लोगों की उनकी राय क्या है। आपने सोनाक्षी जी के शादी के बारे में सुना,
अच्छा, सुने थे, आज देख ही रहे थे।
तो क्या आपका क्या विचार है उसके ऊपर?
विचार है कि नहीं करना चाहिए था।
क्यों नहीं करना चाहिए था?
अरे हिंदू मुस्लिम बहुत सारा अंतर हो जाता है। हम्म।
तो आपको क्या लगता है कि अभी फ़िलहाल जो उन्होंने शादी की है वो चलेगी?
और कुछ समय बाद टूट सकती है, कोई बड़ा चीज़ नहीं है, टूट सकती है। ज़्यादातर देखने को मिलता है कि टूट ही जाती है।
गलत बात है, गलत है
गलत बात क्या है कि उनका शादी करना या फिर विरोध?
ना शादी करना।
शादी करना विरोध मतलब गलत है आपकी तरफ से।
हाँ।
क्यों गलत है?
<laughs> हिंदू की लड़की हो गई मुस्लिम से शादी की है, यही गलत है।
तो आपका पर्सनल व्यू क्या है कि मतलब इस पूरे इस पे कि हिंदू लड़की जैसा आप बोल रहे हैं कि वो है, तो क्या गलती है कि हिंदू लड़की अगर मुस्लिम लड़के से शादी कर ले?
गलती तो नहीं है, हम लोग को रीति रिवाज में तो ऐसा ही होता है। हिंदू की लड़की हिंदुए में शादी होगा और ऊपर से कास्ट बाबू साहेब है तो जात में शादी करना चाहिए अपना।
और जैसे सोनाक्षी सिन्हा इतनी बड़ी फेमस पर्सनालिटी है और जब हमारे हिंदू धर्म की लड़कियां उनको आइडियल मानती हैं, और जबकि वो बिहार से, बिहार की लड़कियां तो खुद भी उनको आइडियल सबसे बड़ा अपना मानती ही होंगी, तो जब वो ऐसी शादी करे तो कहीं ना कहीं और लड़कियों को और प्रोत्साहन मिलेगा और लव जिहाद के जो मामले आजकल सुनने के आ रहे हैं तो क्या उनमें बढ़ावा होगा?
एकदम होकबे करेगा। हाँ,
और क्या लगता है कि जो बॉलीवुड है वो मेन कारण है लव जिहाद के बढ़ने का?
इतना तो आइडिया ना है हमको, बाकी है सौ में तो दस परसेंट है।
मेरा नाम प्रमोद कुमार है।
जी प्रमोद कुमार जी, तो अभी आपने सोनाक्षी सिन्हा की शादी के बारे में सुना, क्या राय है आपकी?
हाँ बिल्कुल। देखिए, माननीय सांसद शत्रुघ्न सिन्हा एक भारत के अच्छे राजनीतिक हैं, अच्छे फिल्मकार भी रहे हैं और इनका पूरे देश में नाम है। इनका घर का नाम रामायण है। और सोनाक्षी सिन्हा ने जो भी किया है उसने गलत किया है। हमारे संस्कृति को और हमारे सभ्यता को कहीं ना कहीं इसको समाप्त करने का, नष्ट करने का इन्होंने काम किया है। जितने नामचीन थे आज की तारीख में इनका कद बहुत ही छोटा हो गया है एक कृत्य करने से, ठीक है ना। ऐसा नहीं होना चाहिए। हिंदुओं में ही बहुत सारे लड़के बहुत अच्छे अच्छे बेहतर कैटेगरी के लोग हैं, तो ये सब तो दिमाग में आना ही नहीं चाहिए ख़ास तौर पर के। और हम कहीं ना कहीं हम ये देख रहे हैं कि एक लव जिहाद का कुछ सिग्नल है और हम देख रहे हैं कि हर एक्टर एक दो हिंदुओं से शादी करता है, हिंदू एक दो हिंदू महिलाओं से शादी करता है, एक को छोड़ दिया। आप सैफ अली खान को ले लीजिए, एक से शादी किया, उसको छोड़ दिया, फिर उसके बाद क्या नाम है उसका, उसे शादी कर लिया, आ, जो करीना कपूर है उसे शादी कर। ये तमाम तरह का जो है चल रहा है इंडिया में। इस पर गवर्नमेंट को भी इस पर रोक लगाना चाहिए, ठीक है ना जी।
तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि कानूनी प्रक्रिया भी इस पे रखनी चाहिए और पेरेंट्स का इंक्लूजन जो होता है शादी में वो इंक्लूड करना चाहिए, क्योंकि ऐसे बोलते हैं अबव एटीन हो गया तो पूरा राइट है कि अपने फ्रीडम से शादी करो। तो
एटीन हो गया, नाइनटीन हो गया, फोर्टी फाइव हो गया, भैया है तो इंडिया में रह रहे हो ना, हमारे इंडिया कल्चर में ना रह रहे हो। बनारस के काशी मंदिर जाओगे ना कि नहीं जाना है, बैजनाथ धाम जाओगे कि नहीं जाना है, कि मक्का जाना है? दोनों में से चूज करो कि तुमको कहाँ जाना है, मक्का जाना है कि बैजनाथ धाम जाना है या वैष्णो देवी जाना है। और हमको तो नहीं लगता है कि हर जो मुस्लिम कैटेगरी के जो लड़के होते हैं वो बैजनाथ धाम में जा कर के सर नवाते हैं और जो है कि सजदा करते हैं कि नहीं हमारे जो है हमारे ये भी आराध्य हैं। कभी कोई हो तो नाम बताइए।
क्या आपकी राय है, जहीर इकबाल के साथ शादी की है उन्होंने,
उनके साथ शादी नहीं करना चाहिए था उनको।
ऐसा आपको क्यों लगता है?
जो सनातन धर्म को बढ़ावा देते हैं वो सनातन धर्म में ही शादी करें।
जी, मतलब आपका कहना है कि घर का नाम रामायण और बच्चों का नाम लव कुश रखना ही नहीं चाहिए था अगर यही करना है।
हाँ, नहीं रखना चाहिए था, ये धर्म विरुद्ध हो गया, सनातन धर्म विरुद्ध है।
ओके, तो अभी जैसे उन्होंने जहीर जी से शादी कर ली है तो क्या आप लोग अब उनको आइडियल मानेंगे, जैसे वो काफ़ी फेमस है यहाँ पे?
अब तो नहीं मानेंगे, नहीं मानेंगे।
अब बिल्कुल नहीं मानेंगे। May I know your name?
Priya.
Hi Priya, तो अभी सोनाक्षी सिन्हा की शादी के बारे में सुना?
हाँ, ऑब्वियसली।
जहीर इकबाल से शादी की है उन्होंने, क्या लगता है, क्या व्यू है आपका?
मतलब it's her choice, you can't comment on somebody. उसमें मतलब लव स्टोरी है तो आप किसी पे कमेंट नहीं कर सकते हो। अगर she is happy so it's okay.
हाँ, But कहीं ना कहीं their parents are not happy, क्योंकि उनके फादर जो हैं पहले भी मीडिया में ऐसे सुनने को मिले कि उनको शादी के बारे में नहीं पता है, लेकिन जब शादी हुई तो वो भी वहाँ पे फोटोज़ में और वीडियोस में दिखाई दिए।
But ऐसा कुछ नहीं शो कर रहे हैं ना उन लोग। अगर पेरेंट्स भी हैप्पी है, आप किसी को जज नहीं कर सकते हो।
हाँ बिल्कुल, लेकिन हम जज जैसे कि मीडिया में उन्होंने खुद इससे इनकार कर दिया था कि उन्हें कुछ नहीं पता है, तो कहीं ना कहीं जब घर का नमायरा।
एग्जैक्ट। बट अब तो वो खुश है, बट तो अब तो ऐसा कुछ नहीं दिख रहा है। अब तो अगर वो खुश है तो फैमिली भी खुश है ही ऑब्वियसली।
ओके, तो क्या लगता है कि बिहार में इसका विरोध क्यों हो रहा है?
वो तो डिपेंड्स करते हैं मतलब हर चीज़ पे, हर के सोसाइटी मतलब क्या थिंकिंग है लोगों का।
तो बिहार की क्या थिंकिंग है कि वो इतना ज़्यादा इसका विरोध करे? बिहार को छोड़िए, पूरे इंडिया में।
मैं तो कमेंट नहीं कर सकती, सबकी अपनी अपनी चॉइस है, तो फिर it's okay.
हाँ,
एक सानिया मिर्जा थी, अब सोनाक्षी सिन्हा का नंबर है।
अच्छा, सानिया मिर्जा तो खुद भी मुस्लिम थी, फिर भी उन्हें वो झेलना पड़ा, लेकिन सोनाक्षी सिन्हा जो कि एक हिंदू लड़की हैं, तो क्या आपको लगता है कि उनके उन्होंने ये जो स्टेप उठाया उसकी वजह से उनको प्रॉब्लम हो सकती है?
हाँ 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 बिल्कुल होगा, अभी नहीं तो सो, सो, सानिया मिर्जा से भी ज़्यादा हो सकता है।
बहुत अच्छा स्टेप लिया उन्होंने, क्योंकि हर किसी को फ्रीडम होना चाहिए अपना चॉइस एक्सेप्ट करने में, अपने चॉइस को अपने लाइफ में लाने के लिए।
काफ़ी अच्छा स्टेप लिया आपकी तरफ से।
इसमें किसी तरीके का कोई कंट्रोवर्सी नहीं होना चाहिए।
तो बिहार में कंट्रोवर्सी और पूरे इंडिया के लेवल पे कंट्रोवर्सी देखने को मिल रहा है,
ये मेरा ओपिनियन है, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि कंट्रोवर्सी नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हर किसी का अपना चॉइस होता है। If she is comfortable with that guy then okay, there is no any kind of issue.
then like what do you think कि फिर लोग क्यों इसका विरोध कर रहे हैं?
वो मेंटालिटी पे डिपेंड करता है, मेरी मेंटालिटी उस पे मतलब उस तरीके से नहीं है, तो मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। इवन मैंने बहुत इसका अप्रिशिएशन भी दिया है, अपने स्टोरीज़ वगैरह पे भी लगाया है। मुझे बहुत अच्छा लगा ये चीज़ कि अपना चॉइस किसी लड़की ने एकदम खुल के सामने रखा और लड़के ने उसको एक्सेप्ट किया। That's very good thing.
I don't think so कि हर पीपल, मतलब हर एक इंसान एक जैसा होता है, मुझे नहीं लगता है। अगर हम देखा जाए तो बहुत सारे ऐसे पाकिस्तानी, अगर शाहरुख खान को देखा जाए तो अपनी एक बीवी के साथ ही चल रहा है अभी तक।
देखिए, ये इंडिविजुअल चॉइस होता है।
तो
जैसे लाइक कहते हैं ना कि ए आर रहमान ने कन्वर्ट होके खुद अपना, जैसा कहते हैं कि रिलीजन चेंज कर दिया, नाम कुछ और था उनका, दिलीप कुमार, सायरा बानो, तो ये काफ़ी जनरेशन से चला आ रहा है। So it's not a new thing.
हाँ, हमारे पास एग्जाम्पल्स ऐसे भी हैं जो दो दो बीवियां लेकर चल रहे हैं, उससे ज़्यादा हमारे पास एग्जाम्पल्स ऐसे भी हैं जो सिंगल बीवी के साथ ही स्टैंड करते हैं, अपनी वाइफ के साथ स्टैंड करते हैं। सो it's better, मतलब इंडिविजुअल ही चॉइस होती है। और मैं तो भाई सपोर्ट में ही हूँ, मुझे अच्छी लगती है, मुझे अच्छे लग रहे हैं वो लोग।
दोनों एक दूसरे से प्यार करते होंगे, लव मैरिज कर लिए, that's fine by me.
oh, तो लोग इतना विरोध क्यों कर रहे हैं?
अब लोग का काम है विरोध करना, तो वो लोग करेंगे।
अभी पोस्टर्स भी बना दिए गए कि हम पटना में नहीं घुसने देंगे, बिहार में नहीं घुसने देंगे।
नहीं, देखिए, इंडिया एक सेकुलर कंट्री है, तो सेकुलर कंट्री के हिसाब से सबको अपना अपना धर्म फॉलो करने का अधिकार है। तो अगर वो एक हिंदू लड़की एक मुसलमान लड़के से शादी करी तो मेरे हिसाब से उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे जो फ्रीडम फाइटर्स थे वो इस सेकुलरिज्म के लिए इतना लड़े थे। इंडिया को दो पार्ट में पार्ट ये डिवाइड करना पड़ गया, और अब उस सेकुलरिज्म पे अगर कोई क्वेश्चन उठाया तो फिर I think वो हमारे फ्रीडम फाइटर्स के अगेंस्ट है।
ओके, तो सेक्युलरिज्म पे जब बात आती है तो लोग लोगों का ऐसा कहना है कि हमारी संस्कृति भी मैटर करती है और हमारे खुद के जो
देखिए, मैं भी इस चीज़ में मानता हूँ, मेरा पापा से भी बात हुआ था तो पापा भी बोले कि कल्चर एक नहीं हो सकता कभी, which is true. लेकिन बहुत सारे मूवीज़ में भी आप देखी होंगी, और जैसे एग्जांपल में आप शाहरुख खान का एग्जांपल ले लीजिए, कितना अच्छा फैमिली है, कभी आज तक शाहरुख खान ने उस पर चीट नहीं किया, ना कभी कुछ हुआ। वो मैटर करता है पर्सन टू पर्सन। जहाँ तक कल्चर की बात आती है तो अगर इंसान में अंडरस्टैंडिंग हो तो वो आराम से उस चीज़ को आ, ये पीछे छोड़ सकते हैं, दोनों एक दूसरे का कल्चर अपना सकते हैं। हमारे यहाँ भी हमारे चीफ मिनिस्टर नीतीश कुमार क्या ये ईद पे नहीं जाते हैं, ईद सेलिब्रेट नहीं करते हैं? करते हैं। हमारे हमारे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी भी करते हैं। तो ये सब लोग एक दूसरे के कल्चर में जब ऐसे, हमारे भी दोस्त रहे जो मुसलमान रहे, वो हमारे साथ होली खेले हैं, तो जब कल्चर ऐसे मिक्स करता है तो वो बहुत हद तक अच्छी बात भी है।
ओके
लेकिन अगर बहुत गलत सेंस में भी बहुत लेते हैं वो, तो वो पर्सन टू पर्सन डिपेंड करता है।
ओके जब बड़ी पर्सनालिटी सोनाक्षी सिन्हा की तरह शादी करती है तो उनके पास तो काफ़ी बैकअप है, खुद के पेरेंट्स हैं बॉलीवुड में इतने बड़े स्टार्स, लेकिन वो इतनी लड़कियों की आइडल है, कोई नॉर्मल लड़की उनको देख के और उनसे इंस्पायर होके अगर शादी करती है मुस्लिम लड़के से, तो क्योंकि ट्रेंड में आ जाता है और जो भी स्टार्स करते हैं तो वो तो अगर लोग उनको आइडल मानते हैं तो उनको अपना भगवान भी मानने लगते हैं।
तो इसीलिए इसीलिए इंडिया में एजुकेशन का बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
तो ओके
अगर अगर एजुकेशन रहेगा तो लोग समझेंगे बहुत लोग। हाँ, ये भी आपका बात हद, बहुत हद तक सही है कि अगर कोई बच्ची है तो, लेकिन फिर वो पर्सन टू पर्सन भी डिपेंड करता है कि अगर कोई अंडरस्टैंडिंग है तो उस उस अपने अपने सामने वाले को, अपने पार्टनर को देख के ही चुनेगा। ऐसे नहीं कि हाँ वो कर लिए मुस्लिम तो मैं भी मुस्लिम से कर लूँगी। तो ऐसा जो पागल वाला फैंडम होता है, मेरे को नहीं लगता वैसा सोनाक्षी का है।
देश आज़ाद है, लोग आज़ाद है, किसी से भी कोई भी कर सकता है। जिसका दिल भाएगा वही उसी किसी को भी साथ निभाएगा। ये शादी करने के लिए लोग जब होता है ना, तो चाहे हिंदू या मुस्लिम हो, तो लोग कहता है कि भाई आ, हम शादी कर लेते हैं, हम तुम्हारे धर्म को अपना लेंगे, ठीक। फिर लास्ट में होता क्या, शादी हो जाता है तो फिर आदमी अजीबो गजीब करने लगता है, क्योंकि पटता नहीं है। एक धर्म में आदमी शादी करता है, फिर कुछ दिन साथ में रहता है, रहने के बाद करता क्या है कि भाई हमको इससे पट नहीं रहा है। अभी सबसे ज़्यादा कोर्ट में मामला तलाक ही का चलता है। तो तलाक का जब चलेगा तो कॉमन सी बात है कि आदमी अपने आप में समझदारी नहीं रखता है।
क्या लग रहा है, क्या व्यू है?
कुछ बस मैम, कुछ टाइम बाद डिवोर्स होगा, जो उन लोगों में रहता है वैसा ही है, घर का राम रामायण महाभारत
आप ऐसा कैसे कह सकते हैं कि उनका डाइवोर्स हो जाएगा?
होगा मैम, देखिएगा आप।